हालो फ्रैंस आप सभी को मेरा नमस्कार आज हम एकदम निव्रियस पी ले के आए हैं एकदम ही देखने में इतना सुंदर है खाने में इतना ही स्वादिश्ट है जट पर दस मिनट में बनके तयार हो जाता है इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे मक्य काटा यह माप से ले रहे हैं तो मक्य काटा हमने लगभग एक काटोरी लिया है और इसमें मिलाने के लिए हम एक चम्मा सौफ लिए हैं देखिए अब हम लेंगे सबसे पहले एक बावल इस तरीके से बावल में हम एक कटोरी मक्के काटा रख रहे हैं उसी कटोरी से हम आधी कटोरी चेनी समें आड़ कर रहे हैं एक चमच हम साफ आइट कर रहे हैं आधा चमच बैकिंग सोडा और इसमें खास्ता के लिए हम लगभग दो चमच ले रहे हैं आयल दो चमच हमाइल लिए हैं हम इसको अच्छे तरीके से पहले मिला लेते हैं इस तरीके से देखिए बराबर हम इसको मिला ले रहे हैं अब इसमें हम हलका हलका पानी डालेंगे पहले हलका हलका पानी डाल की स्कुरूत हैं इस तरीके से इसको बूथ रहे हैं अब इसको रख देते हैं पांच मिनेट के लिए सेट हो जाये कि लगब पांच मेरत हो गया है राक है और यह इसके से हां से थोड़ा और मसल दे रहे हैं ताकि अच्छी तरीके सुक्राइब यह देखी अच्छी तरीके सां थोड़ा सा लोटे की इस तरह हम लम्बा कर लिए हैं और इसको छोटी-छोटी इस तरह के से पीस में हम बनाल काट ले रहे हैं इस इडिकिए एक साइज का हमने सभी पीस तयार कर लिया है और हलका सा हमाज से इसको प्रेस करके इसे काटे की चमस्य डिजाइन बना रहे हैं ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये डिजाइन बन की रेडि हो रही है देखने में भी सुन्दर लग रही है इस तरीके से सभी हम बना के तयार कर ले रहे हैं इस तरीके से सभी हमारा बनके रेडी हो रहा है यह बहुत ही जल्द बन जाता है अब इसको हम फ्राई करेंगे तेल में तो इधर रख दिये हैं कराही गरम हो रहा है इसमें तेज रहेगा तो उपर से जल जाएगा अंदर से कच्छा रह जाएगा इसलिए हमको मीडियम गरम में बनाना है एक एक करके हमने सभी इसमें डाल दिया है देखिए हलका सा इसको हम चला दे रहे हैं ताकि यह जले ना इस तरीके से चम्मत से हम दीरे-दीरे सभी चला दे रहे हैं देखिए फूल आ रहा है इसको हमको हल्का सा ब्राउन करना है यह देखिए अब हमारा ब्राउन हो गया है तो इसको हम निकाल लेते हैं इस तरीके से हम सभी प्लेट में निकाल के इसको रख रहे हैं और जो बचा हुआ है हम उसको भी बना ले रहे हैं यह देखिए सभी हमारा बहुत ही जल्द बन गया यह हमारा बनके रेडी हो गया है आप लोग का कैसा लगा कमेंटे जरूर करिएगा और हमारे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करिएगा सभी भाई बहने को नमस्कार और धन्वाद